Affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 12 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। और यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 11 अप्रैल को पढ़े गए करंट अफेयर्स क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। गीतांजलि श्री का एक जो नॉवल है जिसका नाम है टॉम्ब ऑफ सैंड, ये फर्स्ट हिंदी नॉवल बन गया है जिसको इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है। आपको जानना चाहिए 10 अप्रैल को वर्ल्ड होम्योपैथी डे मनाया जाता है। भारत ने successfully solid fuel ducted ramjet technology यानी कि एस एफ डी आर इसका परीक्षण किया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने करंट फिस्कल ईयर के लिए यानी कि जो आपका 2022-23 है इसके लिए जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है ये 7.8% से घटाकर 7.2% कर दी है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना इसको 8 अप्रैल 2022 को 7 साल पूरे हो गए हैं। आपको जानना चाहिए यूनियन कैबिनेट ने अटल इनोवेशन मिशन इसको मार्च 2023 तक बढ़ा दिया है। फोटोग्राफर एम्बेर ब्रैकन इनको 2022 के world press photo of the year award के लिए चुना गया है। नेशनल सेफ मदरहुड डे ये 11 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। इन्फोसिस एंड रोल्स रॉयस इन दोनों ने मिलकर बेंगलुरु में aerospace engineering and digital innovation centre को इनोग्रेट किया है। कर्नाटक मिल्क प्रोड्यूसर्स के लिए नंदिनी शीरा समृद्धि सहकारा बैंक इसको सेटअप किया है। तमिलनाडु ने इमरजेंसी के टाइम पुलिस असिस्ट कर सके पब्लिक को, उसके लिए कवल उथवी ऐप लॉन्च किया है। सीआरपीएफ फेलो डे का फिफ्टी सेवन्थ एडिशन 9 अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया। आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने आईडीबीआई बैंक और एक्सिस बैंक दोनों पर ही 93 लाख ईच का फाइन लगाया है।
भारत ने UNESCO fund for elimination of doping in sport in 2022, इसमें भारत ने बहत्तर हज़ार एक सौ चौबीस यूएस डॉलर का कंट्रीब्यूशन किया है। साथ ही आपको जानना चाहिए अश्विनी श्रीवास्तवा, इन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है डिकोडिंग इंडियन बाबूडोम। और साथ ही आपको जानना चाहिए कि सर्बिया के प्रेसिडेंट फिर से रीअपॉइंट किए गए हैं अलेक्जेंडर व्यूसिक। चलिए अब देखते हैं 12 अप्रैल तक के सभी important current affairs. International day of human space flight is observed every year on which day? मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है अप्रैल 12। तो 12 अप्रैल को international day of human space flight मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है इसका रीज़न जानेंगे। पहले आप ये जानना चाहिए कि 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को फर्स्ट मैन मेड सैटेलाइट जिसका नाम स्पुतनिक 1 है, इसको लॉन्च किया गया। और उसी के कुछ साल बाद जो कॉस्मोनॉट हैं यूरी गैगरिन, ये किस देश के थे? ये रशिया के थे। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये कहाँ के थे? ये रशिया के थे। और ये फर्स्ट पर्सन थे जो कि स्पेस में गए थे, जिन्होंने अर्थ का जो है एक ऑर्बिट कंप्लीट किया था 12 अप्रैल 1961 को। और किस स्पेसक्राफ्ट में थे? ये वोस्तोक 1 स्पेसक्राफ्ट में थे। इनकी जो फ्लाइट है ये 108 मिनट तक जो है चली थी, ये आपको जानना चाहिए। ठीक है, तो 12 अप्रैल 1961 को इन्होंने अर्थ का एक ऑर्बिट कंप्लीट किया था। Who took oath as Pakistan's twenty third prime minister? Pakistan के 23वें प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है शहबाज शरीफ। जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, शहबाज शरीफ किस पार्टी के प्रेसिडेंट हैं? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज PMLN, इस पार्टी के ये प्रेसिडेंट हैं और अब ये पाकिस्तान के ट्वेंटी थर्ड प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। क्यों बने हैं? क्योंकि जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान, ये किस पार्टी के हैं? पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ यानी कि PTI। इन्होंने जो अविश्वास मत है वो हार गए थे। ठीक है, नो ट्रस्ट वोट ये हार गए थे। उसके बाद इन्हें बाहर कर दिया गया और इनके बदले अब जो अपोजिशन के लीडर थे शहबाज शरीफ, इनको प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। देखिए जो इनकी पार्टी है मैंने इसलिए हाईलाइट की है क्योंकि ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। पाकिस्तान में कौन प्राइम मिनिस्टर है, उसकी क्या पार्टी है, ये आपके लिए जानना जरूरी है, एग्जाम में पूछा जाता है। अभी जो एनटीपीसी का जो फर्स्ट फेज हुआ था उसमें इमरान खान की पार्टी का नाम पूछा गया था कि इमरान खान किस पार्टी से हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI। और शहबाज शरीफ किसके हो गए? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज PMLN।
अच्छा, आपको जानना चाहिए जो ये शहबाज शरीफ हैं ये पाकिस्तान के चीफ मिनिस्टर पंजाब के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं इससे पहले, और सबसे लंबे समय तक पंजाब के चीफ मिनिस्टर रहने वाले भी ये व्यक्ति हैं। पंजाब, पंजाब यानी कि जो पाकिस्तान में प्रोविंस है, पाकिस्तान में चार प्रोविंस हैं, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा। ये चार प्रोविंस पाकिस्तान में है, इनमें से एक पंजाब है और इसके सीएम ये पहले रह चुके हैं। और पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का नाम आप जानते होंगे, नवाज शरीफ, इनके ये यंगर ब्रदर हैं शहबाज शरीफ। बाकी आपको जानना चाहिए पाकिस्तान में जो लोअर हाउस है यानी कि नेशनल असेंबली, इसमें 342 सीट्स हैं और जो पाकिस्तान का अपर हाउस है यानी कि सीनेट, इसमें 100 मेंबर्स हैं यानी कि 100 सीट्स हैं। तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण रहता है जो आसपास के हमारी पड़ोसी देश हैं, जैसे श्रीलंका आजकल क्राइसिस में है, तो श्रीलंका की संसद के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। श्रीलंका की पॉपुलेशन कई बार पूछी जाती है कि कितनी पॉपुलेशन है, ये भी पूछ लिया जाता है। Unique Identification Authority of India has signed an MOU with which agency for technical collaboration? भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने तकनीकी सहयोग के लिए किस एजेंसी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है, इसरो। तो देखिए एक एमओयू साइन किया गया है Unique Identification Authority of India, Ministry of Electronics and Information Technology New Delhi ने इन किसके साथ किया है? National Remote Sensing Centre ISRO Hyderabad के साथ। किस लिए? टेक्निकल कोलैबोरेशन के लिए। तो देखिए जो आधार सेंटर्स हैं उनकी इंफॉर्मेशन और लोकेशन प्राप्त करने के लिए जो आपका नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर है ये भुवन आधार पोर्टल इसको डेवलप कर रहा है। आपको जानना चाहिए जो Unique Identification Authority of India है ये एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है जिसको आधार एक्ट 2016 के तहत 12 जुलाई 2016 को बनाया गया था और ये Ministry of Electronics and Information Technology के तहत आती है। The first ever NTCA meeting outside national capital held in which state? राष्ट्रीय राजधानी के बाहर पहली बार एनटीसीए की बैठक किस राज्य में हुई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, अरुणाचल प्रदेश। तो एनटीसीए यानी कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, इसका ये बीसवीं मीटिंग रही और ये कहाँ पर हुई है? अरुणाचल प्रदेश के पाके टाइगर रिजर्व, जिसे पकुई टाइगर रिजर्व भी कहते हैं, दोनों नाम याद रखिएगा। तो यहाँ पर हुई है और किसकी चेयरमैनशिप में हुई है? जो हमारे Union Minister for Environment Forest and Climate Change है भूपेंद्र यादव, इनकी अध्यक्षता में हुई है। आपको बता दें पहली बार ऐसा है जब ये नेशनल कैपिटल से बाहर हुई है, यानी कि जो हमारा जो दिल्ली है उससे बाहर हुई है, वरना ये अमूमन दिल्ली में ही ये मीटिंग हुआ करती है।
आपको जानना चाहिए जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है एनटीसीए, ये भी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट, और wild life protection act of 1972 को अमेंड किया गया था साल 2006 में और उसी के बाद एनटीसीए की स्थापना की गई थी। इसके जो चेयरपर्सन होते हैं वो हमारे जो यूनियन इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं वो रहते हैं, और वाइस चेयरपर्सन कौन रहते हैं, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री में, वो इसके वाइस चेयरपर्सन रहते हैं। E-commerce company Flipkart launched its first grocery fulfilment centre in which state? E commerce company Flipkart ने अपना पहला किराना पूर्ति केंद्र किस राज्य में लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है आसाम। तो फ्लिपकार्ट ने अपना फर्स्ट ग्रोसरी फुलफिलमेंट सेंटर इसको आसाम में लॉन्च किया है और ये कम्प्लीटली जो है महिलाओं द्वारा संचालित है, ऑल वुमेन टीम है इसमें। बाकी आप जानते हैं फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है। अच्छा, हाल ही में हमने फ्लिपकार्ट से संबंधित जो करंट अफेयर्स पढ़े थे उसे देख लेते हैं। तो फ्लिपकार्ट ने यहाँ पर एक स्ट्रेटेजिक अलायंस में जो है शामिल हुआ है गूगल क्लाउड के साथ टू इम्प्रूव इनोवेशन। और हमने देखा था कि फ्लिपकार्ट हेल्थ प्लस इसका सीईओ बनाया गया है प्रशांत जावेरी को। French firm LDC and which bank have signed hundred million US dollar loan pact to help small holder farmers in countries including India and Pakistan. फ्रांसीसी फर्म एलडीसी और किस बैंक ने भारत और पाकिस्तान सहित देशों में छोटे किसानों की मदद के लिए 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी रहेगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक और एलडीसी यानी कि लुइस ड्रीफोस कंपनी, ये इसकी फुल फॉर्म है। तो इन दोनों ने ही 100 मिलियन यूएस डॉलर यानी कि लगभग 760 करोड़ रुपए का एक लोन पैक्ट साइन किया है, जिसके तहत जो स्मॉल फार्मर्स हैं कंट्रीज़ में, इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, जिन्हें पेंडेमिक के बाद काफ़ी जो हार्डली हिट हुए हैं, जो काफ़ी हार्ड हिट हुए हैं, ठीक है, उनको मदद करेंगे ये लोग, अलग अलग उनकी जो आवश्यकता है उनको लोन के थ्रू पूरा करेंगे। तो जो एलडीसी है ये एक एग्रीकल्चर फाइनेंस कंपनी है, एक पूरा ग्रुप है, उसी की एक कंपनी है, ठीक है। तो ये India, Indonesia, Pakistan, Thailand, Vietnam, यहाँ पर इसके ऑपरेशंस चलते रहते हैं। तो उसमें जो फार्मर्स हैं जो कॉफ़ी, कॉटन, राइस इन्वेंट्री से संबंधित हैं, उनको फाइनेंस की सुविधा प्रोवाइड कराएंगे। Who is the author of the book the Maverick Effect? The Maverick Effect पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर ऑप्शन ए है हरीश मेहता।
तो हार्पर कॉलिंस ने ये पुस्तक रिलीज़ की है जिसका नाम है the Maverick Effect, the inside story of India's IT revolution. आपको बता दें इस पुस्तक को लिखा है नास्कॉम के फाउंडिंग मेंबर और इसके first elected chairman Harish Mehta के द्वारा। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि इस बुक में नास्कॉम के बारे में बात बताई गई है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, the Maverick Effect is a definitive and authoritative biography of NASSCOM. Who has been appointed as the chairperson of the working group on sponsors constituted by SEBI? SEBI द्वारा गठित प्रायोजकों पर कार्य समूह के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है ए बाला सुब्रमण्यम। देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका जो आगे एग्जाम आने वाला है आरबीआई ग्रेड बी, वहां पर मान के चलिए यहाँ इस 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 क्वेश्चन के आने के चांसेस रह सकते हैं। जो ये कमेटी होती है ना बैंक से संबंधित कमेटी के क्वेश्चन बहुत पूछता है आरबीआई ग्रेड बी, ये आप याद रखिएगा जो बैंक से संबंधित कमेटीज होती हैं। तो देखिए Securities and Exchange Board of India यानी कि सेबी, इसने दो अलग अलग एक्सपर्ट ग्रुप्स बनाए हैं। किससे संबंधित? जो एसेट मैनेजमेंट कंपनीज होती हैं ना, यानी कि म्यूचुअल फंड जो होते हैं उसमें स्पॉन्सर्स होते हैं और ट्रस्टीज होते हैं, तो उनका क्या रोल होना चाहिए, उनके क्या फंक्शन है, उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इससे संबंधित एक जो है दो अलग अलग ग्रुप बनाए हैं। दोनों की अध्यक्षता कौन करेगा ये हम देखेंगे। पहले आपको जानना चाहिए स्पॉन्सर कौन होता है म्यूचुअल फंड में। स्पॉन्सर होते हैं जो उस म्यूचुअल फंड को स्टैब्लिश करते हैं किसी इंडिविजुअल के साथ मिलकर या फिर किसी और बॉडी के साथ मिलकर। जबकि जो ट्रस्टी है, ट्रस्टी का मेन रोल ये रहता है कि जो यूनिट होल्डर्स हैं जिन्होंने म्यूचुअल फंड में पैसा लगाए हैं उनका इंटरेस्ट जो है प्रोटेक्टेड रहे, ठीक है, जो भी उनके अधिकार हैं वो जो है प्रोटेक्टेड रहे। बाकी आपको जानना चाहिए जो ये वर्किंग ग्रुप ऑन स्पॉन्सर्स है, अब बात हो रही है अभी स्पॉन्सर्स से, तो स्पॉन्सर्स से संबंधित जो वर्किंग ग्रुप बनाया गया है उसके चेयरपर्सन होंगे ए बाला सुब्रमण्यम, जो कि MD and CEO Aditya Birla Sun Life AMC और चेयरमैन है Association of Mutual Funds in India AMFI के। फिर देखिए दूसरा ग्रुप कौन सा है, म्यूचुअल फंड्स ट्रस्टीज का। ये तो स्पॉन्सर का हो गया ए बाला सुब्रमण्यम, दूसरा है म्यूचुअल फंड ट्रस्टीज का, इसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? मनोज वैश्य, जो कि इंडिपेंडेंट ट्रस्टी हैं मेरा म्यूचुअल फंड के। Neo app which brings together grocery to hotel to airline ticket booking and medicine buying on a single platform is the product of which company? पूछ रहे हैं कि नियो ऐप जो एक ही प्लेटफॉर्म पर grocery to hotel to airline ticket booking और दवा खरीद को एक साथ लाता है, किस कंपनी का प्रोडक्ट है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा टाटा ग्रुप। तो ये तो आप सभी जानते होंगे सात अप्रैल को टाटा ग्रुप ने इंडिया का फर्स्ट सुपर ऐप जिसको नाम दिया गया है टाटा न्यू, इसको लॉन्च किया है। इसमें आप ग्रोसरी, होटल बुकिंग और एयरलाइन टिकट्स, मेडिसिन, ठीक है, ये सभी किसी भी तरह की शॉपिंग, ये सब आप टाटा न्यू ऐप पर कर सकते हैं। तो अमेज़ॉन और जो फ्लिपकार्ट है इसको सीधे सीधे टक्कर देगा यहाँ पर टाटा न्यू।
The Department of Animal Husbandry and Dairying, Government of India has launched One Health Pilot Project in which state? Bharat सरकार के पशुपालन और डेयरी विभाग ने किस राज्य में one health pilot project launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, उत्तराखंड। तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो department of animal husbandry and dairying है, इसने उत्तराखंड में एक पायलट प्रोजेक्ट जिसका नाम है वन हेल्थ, इसको लॉन्च किया है। पायलट प्रोजेक्ट मतलब जब किसी प्रोजेक्ट को आप छोटे स्तर पर लॉन्च करते हैं देखने के लिए कि क्या वो सही तरीके से कार्य कर रहा है, तो उसको बोलते हैं पायलट बेसिस पर लॉन्च करना। यदि आप देख लें कि हाँ वो प्रोजेक्ट सही तरह से कार्य कर रहे हैं तो आप उसको फिर पैन इंडिया यानी कि पूरे भारत में आप उसको फिर लॉन्च करते हैं। ठीक है, पायलट प्रोजेक्ट का मतलब ये होता है। अब मान लीजिए उत्तराखंड में ये वन हेल्थ प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है इनके द्वारा। अब ये देखेंगे कि सही से चल रहा है प्रोजेक्ट, अगर नहीं चल रहा है क्या क्या खामियां हैं उसको सुधारेंगे, फिर से इसको जो है लॉन्च करते रहेंगे। जब एक बार बिल्कुल सही हो जाएगा, पटरी पर आ जाएगा पूरा प्रोजेक्ट, अच्छे रिजल्ट्स जो डिज़ायर्ड रिजल्ट हैं वो आने लग जाएंगे, फिर इसको फिर पूरे भारत में लॉन्च कर दिया जाएगा। तो इसका मतलब वही है कि जो वन हेल्थ रोड मैप को डेवलप करना, जो भी देखिए जो कोई बीमारी है उससे संबंधित डेटा आपके पास होना चाहिए, प्रीवियस कौन कौन सी बीमारी आई है, ठीक है, फ्यूचर में क्या कोई पेंडेमिक के आसार बन सकते हैं उससे संबंधित डेटा आपके पास होना चाहिए, और क्या क्या सॉल्यूशंस हैं, पिछली जो बीमारियां हैं, ठीक है, कोई कोई पिछली पेंडेमिक आई है उससे संबंधित आपने किस तरह से फाइट की है, तो वो सभी डेटा जो है इसमें कलेक्ट किया जाएगा। एक मतलब एक एक मैनेज्ड तरीके से आप आप जो है हर एक डेटा जो हेल्थ से संबंधित है उसको बनाए रखेंगे। बाकी हमने देखा था हाल ही में कि उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने कहा है कि उत्तराखंड पहला राज्य बनेगा जो कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को अब इम्प्लीमेंट करेगा, अपनाएगा। In the stream of arts and humanities, which university has topped the QS World Rankings, the QS World University Rankings by subject 2022? कला और मानविकी के क्षेत्र में विषय आधारित 2022 QS वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में किस विश्वविद्यालय ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। देखिए जानेंगे इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है। तो QS World University Rankings by subject 2022 ये रिलीज कर दी गई है, ठीक है, रैंकिंग है सब्जेक्ट के आधार पर। आपको बता दें इसमें टोटल 51 डिसिप्लिन्स कवर किए गए हैं और 5 ब्रॉड सब्जेक्ट एरिया यहाँ पर लिए गए हैं। कौन कौन से ये सब्जेक्ट हैं? Art and humanities, engineering and technology, life sciences and medicine, natural sciences and social sciences and management. ठीक है, तो ये पांच सब्जेक्ट यहाँ पर लिए गए हैं। बारी बारी से देखेंगे कि कौन इसमें टॉप रहा है। पहला है आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़, तो यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड ने इसको टॉप किया है। दूसरे नंबर पर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज है, तीसरे पर है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। आपको बता दें फर्स्ट हंड्रेड रैंक्स के अंतर्गत पहले जो सौ रैंक हैं उसमें कोई भी भारतीय यूनिवर्सिटी नहीं है। एक सौ अठासीवें नंबर पर जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है। ठीक है, इसके अंतर्गत आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ इस सब्जेक्ट के अंतर्गत। दूसरा है इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, तो आपको जानना चाहिए जो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, जिसे आप एम आई टी कहते हैं, ये फर्स्ट रैंक है इसकी। दूसरे पर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज है, तीसरे पर यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड है। बात करें आईआईटी बॉम्बे की तो सिक्सटी फिफ्थ रैंक पर है और आईआईटी दिल्ली सेवेंटी टू रैंक पर है। इसके बाद बात करते हैं लाइफ साइंसेज एंड मेडिसिन की, तो केवल तीन इंडियन यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो इस लिस्ट में शामिल हैं। टॉप हंड्रेड नहीं, जो पूरी ओवरऑल लिस्ट में शामिल है, ऐसी केवल तीन इंडियन यूनिवर्सिटीज़ है। एक तो है एम्स आपका दो सौ चार पर है, दूसरा यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली तीन सौ तीस पर और तीसरा आपका Manipal academy of higher education तीन सौ पचहत्तर पर। ये एम्स जो है दिल्ली वाला है। अच्छा, और इसमें साइंस है जो लाइफ साइंस एंड मेडिसिन है, इसमें टॉप किसने किया है? आर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने। नेक्स्ट है नेचुरल साइंसेस, तो इसमें पहली पोजीशन पर कौन है? मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। और जो फिफ्थ है सोशल साइंस एंड मैनेजमेंट, इस कैटेगरी में टॉप किया है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने। Indian government has approved the proposal for signing an MOU between Securities and Exchange Board of India SEBI and Financial Regulatory Commission of which country? Bharat सरकार ने भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी और किस देश के वित्तीय नियामक आयोग के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा मंगोलिया। तो देखिए एक एमओयू साइन किया जाना है Securities and Exchange Board of India SEBI और फाइनेंशियल रेगुलेटरी कमीशन मंगोलिया के बीच में, और इस एमओयू को अप्रूव कर दिया गया है यूनियन कैबिनेट के द्वारा, जो यूनियन कैबिनेट है उसके द्वारा। आपको जाना चाहिए मंगोलिया की कैपिटल उलानबाटर है और करेंसी यहाँ की मंगोलियन टोगरोक है। Which High Court organized the National Judicial Conference on Mediation and Information Technology? किस उच्च न्यायालय ने मध्यस्थता और सूचना प्रौद्योगिकी पर राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन का आयोजन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा गुजरात हाई कोर्ट। तो जो भारत के प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद, इनके द्वारा ये दो दिन की National Judicial Conference on Mediation and Mediation and Information Technology इसको इनॉग्रेट किया गया है और ये जो समिट है ये हाई कोर्ट ऑफ गुजरात द्वारा नर्मदा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में ऑर्गेनाइज की गई है।
Name the anti, uh, name the anti-tank guided missile that was successfully flight tested by DRDO on April 11, 2022. उस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का नाम बताइए जिसका 11 अप्रैल 2022 को डीआरडीओ द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, हेलिना। तो देखिए जो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है हेलिना, इसको हेलीकॉप्टर द्वारा लॉन्च किया गया और सफलतापूर्वक इसका परीक्षण किया गया है पोखरण राजस्थान में। आपको जानना चाहिए इसके जो परीक्षण में डीआरडीओ, इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स इनकी टीम शामिल थी। अच्छा, अगर हम हेलिना की बात करें, हेलिना यानी कि helicopter based Nag, helicopter based Nag, ये एक third generation fire and forget class anti tank guided missile है और जो एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर्स होते हैं ए एल एच, उन पर इसको माउंट किया जाता है और ये 500 मीटर से 7 किलोमीटर तक की रेंज के जो टारगेट है उसको हिट कर सकती है। इसी का ही एक और वेरिएंट बनाया जा रहा है जिसका नाम है ध्रुवास्त्र, इसको इंडियन एयरफोर्स में जो है शामिल किया जा रहा है। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Sarhul festival is celebrated in which state? Answer is Jharkhand. Gaofen 303 is an Earth observation satellite launched by which country recently? China. RBI has approved the reappointment of Murli M. Natarajan as the MD and CEO of which bank? DCB Bank for a period of 2 years. The ninth India-Kyrgyzstan Joint Special Forces exercise was held in which state? Answer is Himachal Pradesh. Andhra Pradesh is the top fruit producer in India. Which state is the top producer of vegetable? Answer is Uttar Pradesh. और उत्तर प्रदेश ने यहाँ पर वेस्ट बंगाल को पीछे छोड़ा है। और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। Rahul charges fallacious says Mayawati. देखिए क्या हुआ, राहुल गांधी ने कहा था कि हमने उत्तर प्रदेश इलेक्शन के लिए जो मायावती की बहुजन समाज पार्टी है इसको सपोर्ट करने की बात कही थी और कहा था कि आपका ही चीफ मिनिस्टर होगा यदि यदि हमारी सरकार बनती है, यदि हम बहुमत पाते हैं। तो अब मायावती कह रही है कि जो राहुल के चार्जेस हैं, जो राहुल ने बात कही है वो फैलेसियस है। तो देखिए फैलेसियस हमारा शब्द है। तो देखिए नाउन क्या है, फैलेसी। फैलेसी का मतलब क्या होता है, an idea that a lot of people think is true but is in fact false. ऐसी कोई बात जिसको लोग समझ रहे हो कि हाँ सही कह रहा है, लेकिन वो जनरली जो है गलत होती है। It is a common fallacy that women are worse drivers than men. ये एक आम तरह का ही ऐसी धारणा है कि जो महिलाएं होती हैं वो पुरुषों के बजाय काफ़ी वर्स ड्राइवर्स होती हैं, ख़राब ड्राइवर्स होती हैं। तो ऐसी धारणा है। ये धारणा क्या है? गलत है, क्योंकि ये फैलेसी बोल दिया गया है इसको। अच्छा, अब यहाँ पर क्या है? फैलेसियस। फैलेसियस मतलब not correct. His argument is based on fallacious reasoning. उसका जो आर्ग्यूमेंट है, वो जो तर्क दे रहा है, वो एक इस तरह का रीजन रीजन दे रहा है, इस तरह की रीजनिंग पर आधारित है जो कि करेक्ट नहीं है, फैलेसियस। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं गलत धारणा पर आधारित है या भ्रम में डालने वाला, भ्रमपूर्वक, भ्रमात्मक या अनुचित, गलत। ठीक है, तो मायावती ने कहा है कि राहुल का जो चार्ज है, जो राहुल ने बात कही है वो गलत है, किसी उसमें कोई दम ही नहीं है। अब देखते हैं आज के assignment questions. Who is Ketanji who is Ketanji Brown Jackson, ये आपको बताना है न्यूज़ में आजकल। Aakar Patel is the head of which organisation, ये भी न्यूज़ में है। The term Knesset is associated with which countries parliament. Border Gavaskar Trophy is played between which two countries. और फिफ्थ क्वेश्चन है which state is the host for twelfth Hockey India National Senior Men's Hockey Championship 2022। तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन रूप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें अपने दोस्तों के साथ और जो फेलो स्टूडेंट्स हैं उसके साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.